नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं आज बात करने वाला हूँ आदर्श जनता जूनियर हाई स्कूल ता, तालाबपुर, जो कि जसपुर में है और जिला आता है इसका उधम सिंह नगर में, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि विज्ञापन संख्या एक दिया हुआ है, यानी कि नया नया विज्ञापन निकला हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं आपको ये साफ साफ दिया हुआ है कि जो ये है स्थायी नियुक्ति के लिए है। और जो है यहाँ पे जितने भी वेतन क्रम का डिटेल दिया हुआ है, इसके अलावा जो भी पद यहाँ पे दिए हुए हैं उसकी डिटेल यहाँ नीचे दी हुई है। तो हम सर्वप्रथम देखते हैं कौन सा सहायक अध्यापक गणित का हम देखते हैं। सहायक अध्यापक गणित में गणित विज्ञान ऑब्लिक गणित दिया हुआ है यहाँ पे, लेकिन रिक्त पदों की संख्या एक ही है। और यहाँ पे जो है पे ग्रेड दिया हुआ है और ये किसके लिए है, सामान्य जाति के लिए है, ठीक है। और अनारक्षित एक पद है और अन्य विवरण यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। तो अन्य विवरण में मैं आपको बता देता हूँ कि इसके लिए जो है पीसीएम ग्रुप के साथ जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए मैथ्स के लिए, और जो है जो साइंस होगा वो जेड बी सी के साथ, ठीक है, जेड बी सी ग्रुप के साथ जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए। प्लस इसके अलावा इसके अलावा क्या होना चाहिए, सी टेट या यू टेट, यानी कि हम बोल सकते हैं टी ई टी या यू टी, यू टेट या सी टेट हम बोल सकते हैं, ये क्लियर होना चाहिए, ठीक है। सेकंड, पहला नहीं बल्कि सेकंड एल टी के लिए सेकंड होता है। तो ये योग्यताएं, साथ में बीएड तो अनिवार्य है क्योंकि टी ई टी वही लोग क्लियर करेंगे जो लोग बीएड होंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे सहायक अध्यापक सामाजिक विज्ञान, ठीक है। तो सहायक अध्यापक सामाजिक विज्ञान का यहाँ पे निकला हुआ है, तो आप देख सकते हैं क्या है, रिक्त पदों की संख्या एक है और ये वेतन क्रम है। तो ये किससे के, कि, किसके लिए है, अनुसूचित जाति एससी कैटेगरी के लिए आरक्षित है, ठीक है। एससी कैटेगरी के लिए आरक्षित है तो इसमें सामान्य लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं, सिर्फ एससी कैटेगरी के ही जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। तो अब इसके लिए हम सबसे पहले देखते हैं कि हाँ ऐसी कौन सी योग्यताएं हैं जो एसएसटी में अप्लाई हो सकता है। सबसे पहले मैं आपको बता चुका हूं कि जो है बीएड होना चाहिए, ओके, और टीईटी सेकंड होना चाहिए, टीईटी सेकंड। और जो ग्रेजुएशन होना चाहिए उसमें हिस्ट्री, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी, इन चार विषयों में से, यानी कि हिस्ट्री, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी, चार विषय में से कोई दो विषय होने चाहिए। अगर जिसके दो विषय नहीं है तो वो एसएसटी के लिए अप्लाई नहीं कर सकता, वो अयोग्य हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि उसका जो है एसएसटी के लिए कॉम्बिनेशन फिट नहीं बैठता है। तो जो भी इन विषयों में जो है ग्रेजुएशन है, इन दो विषयों के साथ ग्रेजुएशन है, वो इसके लिए क्या कर सकते हैं, सहायक अध्यापक सामाजिक विज्ञान के लिए अप्लाई कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब सहायक अध्यापक हिंदी, सहायक अध्यापक हिंदी, ठीक है, एक पोस्ट है और ये किसके लिए है? पिछड़ी जाति के लिए जो है आरक्षित है। अब चलिए अब हम बात करते हैं कि इसमें हिंदी हिंदी के लिए क्या योग्यताएँ होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो ग्रेजुएशन में हिंदी एक रेगुलर विषय के साथ होना चाहिए, साथ में ट्वेल्थ जो है इलेवन प्लस ट्वेल्थ क्या होना चाहिए, संस्कृत भी होना चाहिए, ठीक है, संस्कृत होना चाहिए, तभी जो है हम लोग अप्लाई कर सकेंगे। और इसके अलावा बाकी जो भी योग्यताएँ हैं बीएड, सीटेट, यूटेट, सेकंड, ये सब सेम रहेंगी। इसमें सिर्फ सब्जेक्ट का आप देख लीजिए कि किस किस ने कौन से सब्जेक्ट के साथ ग्रेजुएशन किया हुआ है। अब मैं बात करता हूँ सहायक अध्यापक इंग्लिश की। यहाँ पे सहायक अध्यापक अंग्रेजी एक पद दिया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे पे ग्रेड भी दिया हुआ है, यानी कि जो सैलरी स्लैब है वो दिया हुआ है, और ये है सामान्य जाति के लिए। अब यहाँ पे एक पोस्ट है, यहाँ पे देख लीजिए अनारक्षित वाले में भी एक पोस्ट है। तो बहुत बार क्वेश्चन ये आ जाता है कि जो अनारक्षित या अनारक्षित पद है तो उसमें कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों को बता देता हूं कि उसमें सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो एससी का हो, चाहे एसटी का हो, चाहे ओबीसी का हो, चाहे वो पिछड़ी कास्ट से संबंधित हो, चाहे वो जर्नल का हो। तो जर्नल पोस्ट में सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मेरिट सिर्फ जर्नल बेस पे ही बनेगी, बाकी इसमें और आरक्षण नहीं लगेगा, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से क्या है कि हमारा जो वैकेंसी का डिटेल है वो यहाँ पे आपको बता दिया। इसके अलावा आप लोगों को ये भी बता देता हूँ कि आयु वर्ग 21 से 42 होना चाहिए, क्योंकि इसमें स्पष्ट नहीं दिख रहा है, दिख रहा है इसलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ। और 300 का जो ड्राफ्ट है वो बनवाना है, ठीक है। ड्राफ्ट यहाँ पे भी देख सकते हैं, आवेदन पे जो है या पोस्टल ऑर्डर 300 का बनाएं या ड्राफ्ट बनाएं, ये बना सकते हैं, ठीक है। ड्राफ्ट जो है बैंक से बनेगा और postal office, postal order post office से बनेगा। तो ये कहाँ से मिलेगा? तो जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय उधम सिंह नगर से मिलेगा। ये कहाँ से मिलेगा? जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय उधम सिंह नगर से मिलेगा। तो 21 दिन के भीतर ये पहुंचना चाहिए। इसके अलावा जैसे कि आप हमेशा से आवेदन करते समय इस बात का ध्यान रखते हैं कि लिफाफे के बाहर पे अपना नाम हो गया, पदनाम हो गया, यानी कि जिस चीज़ के लिए आवेदन किया है उसका ऊपर से बड़े हेडिंग में विद्यालय का नाम हो गया, ठीक है, कैटेगरी हो गया, यानी कि कैटेगरी में कौन सी कैटेगरी में आप आवेदन कर रहे हैं वो हो गया। तो ये सब डिटेल जो है बाहर से आपको मेंशन करनी होगी, तभी जाके आपका जो आवेदन है वो स्वीकार्य किया जाएगा। इसके अलावा हर एक जो अशासकीय विद्यालय होता है उसमें 21 दिन का समय दिया जाता है। जैसे ये वैकेंसी आज या कल निकली होगी तो 20 21 दिन के अंदर आपको, यानी कि तीन हफ़्ते के अंदर इसको जो है जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में पहुंचना होता है, तब जाके ये एक्सेप्ट किया जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए लाभदायक होगी, आपके दोस्तों के लिए लाभदायक होगी। अगर आपको अच्छा लगता है तो इसको ज़रूर शेयर करें ताकि किसी न किसी को ये वीडियो मिल जाए और उसका भविष्य बन जाए। धन्यवाद।